धाकड़ खबर के न्यूज रूम से मैं आपके साथ हूँ अक्रम रहीस खान भात करूंगा सुधीर चोधी को लेकर जो संपादक है जी न्यूज के उनके मुझसे जब्भी निकलता है जहरी निकलता है और आज मैं उनसे सवाल करना चाहता हूँ पत्रकार अक्रम रहीस खान मिस्टर सुधीर चोधरी आपको चैलेंज कर रहा है आप में दम है तो इस सवाल का जवाब देखके दिखाईए और आपके जो भी दम हो आप जो भी कर सकते हूँ जो भी आप एक्शन ले सकते हूँ वो एक्शन लेके दिखाईए लेकिन बोल के दिखाईएगा तो क्या आपके मुझे जब भी निकलता है जहर ही निकलता है आप नफरते फैलाते हैं सिर्फ एक संप्रदाए विसेस के खिलाप एक धर्म विसेस के खिलाप आपको नफरते फैलानी और आपकी पत्रकारता इसी पर आधारित है आपको इसके अलावा पत्र पर रहे हैं उस दिने का जवाब दीजेगा अप लोग सोच नों कर मैं इतना घुस्से में क्यूं हूं सुधीर चोधरी को लेकर सुधीर चोधरी ने बुर्के पर सवाल खड़ा किया है जो जिसे इन्हों ने कहा है शेटल कॉप बुर्का नीले रंका बहुत सारे रंका होता ह भारत का टालिबानी करन हो रहा है कि भारत का टालिबानी करण हो रहा है और धीरे-धीरे भारत के मुसलमानों को कट्टर बनाए जा तो शायद आपको विश्वास नहीं होगा लेकिन ये एक बेहद कड़वा सच है भारत के मुसल्मान दुनिया के बाकी मुसल्मानों से हमेशा अलग रहे हैं हमारे देश में हमेशा गंगा जबनी तहजीव रही है और मूल रूप से भारत के मुसल्मान कभी भी कट्टर नहीं रहे लेकिन अब भारत के इस असली डियने को बदलने की कुशिश हो रही है और आपके आसपास तालिबानी विचारधारा का असर लगातार हर पल बढ़ रहा है इसकी कुछ निशानियां हमें उत्तर प्रदेश के कैराना में देखने को मिली हैं और आज कैराना के बारे में हम जो आपको बताएंगे वो कोई और नहीं बता सकता कैराना सामप्रदाइक भेदभाव और धर्म पर आधारित राजनीती की एक बहुत बड़ी प्रियोगशाला बन चुका है और अब वहां कई सामाजिक परिवर्तन देखने को मिल रहे हैं तालिबान का भारत से कोई ले हाव है और कबजा है लेकिन आश्चरे की बात ये है कि तालिबानी विचारधारा ने अफगानिस्तान की सीमाओं को पार करके पाकिस्तान से होते हुए अब भारत में भी अपनी घुसपैट कर दी है ये बहुत खतरनाक है क्योंकि ये अपने साथ एक ऐसी विचारधारा को मिश्रन है आज सबसे पहले भारत और अफगानिस्तान की दो तस्वीरों को अगल बगल रखकर देखिए पहली तस्वीर भारत के राज्य उत्तर प्रदेश के केराना की है और दूसरी तस्वीर अफगानिस्तान की है इन दोनों तस्वीरों में आपको कुछ समानता दिख रही है जी एक केराना है भारत का उत्तरप्रदेश का एक शहर और एक अफगानिस्तान है अफगानिस्तान की तस्वीर आपके सामने है लेकिन दोनों में आपको कुछ समनता दिख रही होगी आज केराना की लोगसबा सीट पर उपचुनाव हो रहे थे वहां उपचुनाव के के बाद जब अफगानिस्तान के बड़े हिस्से पर तालिबान ने कबजा कर लिया था तब तालिबानी कटरपंथियों ने महिलाओं को ऐसा शटल कॉक बुर्का पहनने पर मजबूर किया था लेकिन अब भारत और अफगानिस्तान दोनों ही देशों में महिलाएं शटल कॉक बुरका पहने हुए नजर आती है। एक देशबक्त अगर आपको होना है तो एक देश के खिलाप आपको नफरत अपने दिल में रखनी पड़ेगी अगर आपको धार्मिक होना है अगर आपको एक हिंदू अच्छा साबित होना है एक धर्म विशेज के खिलाप आपको अंदर नफरत पैदा करनी पड़ेगी क्य का यह धार्मिक होने का देशबक्ट होने का पैरामेटर हो सकता है कैसी इन्होंने पूरे प्रस्यप्शन पूरे एक धारणा बना के रख दिये क्या आप गांधी परिवार से नफरत करिए तो तो आप देशबक्ट हैं अच्छे आप पाकिस्तान से नफरत कीजिए तो तो ये कहां से ये उसूल ले आएं इनके बारे में जब आप सोचेंगे ना इनके पूरी की पूरी सोच इसी पर काम करती है कि व्यक्ति विशेष, एक समाज विशेष, धन विशेष, एक देश विशेष के खिलाप आपना फरत करिए और आपने आपको अच्छा साबित करिए तालिबान के बारे में पहले बता देता हूँ, फिर अपने गाहों के और अपने आसपास के माहूल के बारे में बताओंगा, बुर्के के बारे में बताओंगा, तालिबान उनीस सो पिचान में में पैदा हुआ, अफगानिस्तान के अंदर और उसने पूरे करीब 95 फिस सद अफगानिस्तान पे कब्जा कर लिया जिसे तालिबानी हुकूमत कहा जाता अब बाद में जब उसामा बिलादेन भाग कर उनके पास महुच गया और अमेरिका ने पीछे से आकर कहा कि ये उसामा बिलादेन हमें दे तो उन्होंने देने से मना कर दिया उसके बार जंग हुई, जंग हुई तो सब भो लोग तबह बरबाद हो गए, खेंग हो गए, याई के किल मिलाकर सीदी सी बात ये है, कि टालीबान का जो जनम हुआ, टालीबान जो आया वो 1995 में आया, मैं अपनी दादी को, अपनी टाई को, अपनी चाची को, सब लोगों को यह गाओं के अपने अंदर यही बुर्का पहनते वे देखते वे बढ़ा हूँ मेरी उम्र करीब 40 साल हो गई है 1905 में से भी अगर मैं जोड़ू तो सिर्फ बैठती है 22 साल बचपन से मैं देखता रहा हूँ उसे पहले से वो इसी किस्म का बुर्का तमाम पूरे इस इलाकें के अंदर जो हमारे बागपा से शुरू होता है सारनपुर तक जाता है बागपा, शामली, मुजफ़र नगार, सारनपुर इस इलाके के गाओं में आप जाएंगे तो मुस्लिम ओरते जो हैं जो पुरानी मुस्लिम ओरते हैं जो उम्र दराज हैं वो आज भी यही बुर्का पहनती है वरना जो आजकल की नई लड़किया है वो दिली एंसियार में देख लिए यह बुर्का क्या है उनके बुर्के पर दियवबंद को फत्वा देना पड़ा कि बुर्का पहना बंद करें वो दो पूरा सेक्सी बुर्का पहनती है जो वर्ड है वो ही बता रहा हूं आपको उनके बुर्के का स्टाइल ही दूसरा है पूरा कसा हुआ बुर्का चुस्त बुर्का पहनती है नहीं वहाँ पर जो बुर्का पहनती है उसमें सर पे टोपी होती है, सामने से आगे नकाब होता है, लटका हुआ, उसमें जाली बनी होती है, आँकों से देखने के लिए खुला होता है, जिसे उन्होंने बार बार अपनी भाशा में कहा है कि टैंट सा पहना देते हैं उड़तों को, तो ये नफरते फैलाना बंद कर बुर्कप पहनती हैं और मेरे अपने घर में पहनती हैं अगर दम हैं तो चैलेंज कर के दिखाओ जब आप दिखे दिखाओ इस बुर्के को तालिबान का बुर्कप बता कि जो नफरते प्हयलाने की कोशिश कर रही हो क्योंकि हैं तो ुछ नही क्या कुष भी बदलेगा वो हुक्मरान भी बदलेंगे बड़े-बड़े उक्मराइज चले गए हैं बड़े-बड़े स्थूर्मा भुपाली चलेंगा इस दुनिया से नहीं रहें वक्त बदलेगा तब आपका क्या होगा सोचिए लेकिन अपने अंदर जमीर की अंदर आत्मा से सोचे सब खड़े के बश्याप कर रहें दूसरा आप वही सोच के लोग हैं जो कहते थे देखो मुसलमानों में उल्टे तवे पर रोटी पकाते हैं हिंदु में सीधे तवे पर रोटी पकाते हैं अरे अगर आपको अकल तमीज होती आज सब के घरों में गैस चुला चल रहा है कि इस मुसलमान के घरों में कोन उल्टा तवा चला रहे हैं उल्टा तवा इसलिए चलाते थे क्योंकि उस ताइम इंदन कोई कठा करके लाना पड़ता था लकड से क्या नामें वो गोबर का कंडा जिसे इदर उपले बोला जाता है उस पर खाना पना रोटी पकाते थे और उ खेनियत के लोग हैं जो इल्टा तवा जो बैटकर पेशाब करना जो तमाम चीजों पर बात करते हैं लेकिन आपकी सोच-गंदी है आप पतरकार तके लायक नहीं है आप गंदी जहनियत के पत्रकार हैं और पतरकार तके नाम पे धबा है जब ुटिहास लिखा जाएगा आपको पत्रकार ता कि जो असल माने हैं, जो लोग लिखने वाले हैं, उसमें आपको पत्रकार कोई नहीं लिखेगा, चाटू कार, बोंपू लिखेगा आपको, जो आज आप हैं और हमेशा से आप रहे हैं, सिर्फ एक सत्ता विशेज को खुश करने के लिए, राजतंत्र न के जवाब दे के दिखाना, आपको हमारी कबर कैसी लगी, कमेंट्स के रूप में, आप भी अपनी राय दे सकते हैं, हमारी कबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और जादा से जादा हमारी कबर को शेयर कर सकते हैं, ऐसे फिर किसी सुलकते हो के सामने होंगा हाजिर फिलाल भी मुझे दें इजास्त